RSS ने ऐसे लड़ी है राम मंदिर की पूरी लड़ाई। अयोध्या का राम मंदिर, भगवान श्री राम का मंदिर, 500 से भी ज्यादा वर्षों के इंतजार के बाद एक बार फिर से अयोध्या में भगवान राम का भव्य मंदिर बनने जा रहा है। भगवान राम, जो देश विदेश में रहने वाले करोड़ों हिंदुओं के आराध्य हैं, वो एक बार फिर से अपनी नगरी अयोध्या पर राज करेंगे और विरोधी बेबस होकर शोक मनाएंगे और राम भक्तों में प्रसन्नता और उल्लास होगा। 5 अगस्त 2020 को अयोध्या में भगवान राम के भूमि पूजन का जो सपना था, उसके लिए न जाने कितने ही लोगों ने अपनी जानें दी हैं, न जाने कितने ही राम भक्तों और देशभक्तों ने जीवन भर तपस्या की है। जब हम राम मंदिर के पुनः निर्माण के इस रोचक इतिहास को देखते हैं तो एक नाम ऐसा है जिसका योगदान भूलकर भी नहीं भुलाया जा सकता, और वो है आरएसएस, यानी कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। लाख विरोधी आए और करोड़ों रुकावटें पेश की गई, लेकिन आरएसएस के वीर स्वयंसेवक राम मंदिर के लिए अडिग खड़े रहे। हमने हर विरोधी को, हर बुरी मानसिकता के व्यक्ति को, हर देश विरोधी शक्ति को उसी की भाषा में जवाब दिया। आइए आज हम आपको बताते हैं कि राम मंदिर के निर्माण में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने अपना योगदान दिया था। मैं शर्त लगा सकता हूं कि आप ये सब जानकर दंग रह जाएंगे और खड़े होकर आरएसएस को सैल्यूट करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखिए और हमारे चैनल RSS समर्थक को Subscribe भी कर देना। तो चलिए अब वीडियो हम शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत की आजादी के समय राम मंदिर मुद्दा सिर्फ अयोध्या तक ही सिमटा हुआ था। कुछ देशव्यापी प्रसिद्ध राजनेताओं के अलावा ये उत्तर प्रदेश के बाहर तो कोई इसके बारे में कुछ खास जानता भी नहीं था। अरे देश तो छोड़िए, उत्तर प्रदेश की राजनीति में भी राम मंदिर की कोई चर्चा नहीं होती थी। ऐसा प्रतीत होता था मानो भारत के हिंदू राम जन्मभूमि पर आतताई मुस्लिम आक्रमणकारियों की बनाई अवैध मस्जिद को स्वीकार कर चुके थे। उस समय आरएसएस ने इस मुद्दे की ओर अपना रुख किया। स्वयंसेवकों ने यह कसम खाई कि अब तो रामलला को अपनी भूमि पर हक दिलाकर ही रहेंगे, चाहे फिर इसके लिए कितने ही साल बीत जाएं और कितनी ही कुर्बानियां क्यों न देनी पड़े। आरएसएस ने राम मंदिर के लिए मुहिम का बीड़ा उठाया। एक समय जिस राम मंदिर की चर्चा अयोध्या के बाहर नहीं हुआ करती थी, वो धीरे धीरे देश के हर व्यक्ति तक पहुंचने लगी। राम मंदिर की मुहिम देशव्यापी होती गई है और इसे इतना बड़ा स्वरूप मिला कि इसने देश की सत्ता का फैसला करना शुरू कर दिया।
अब जरा याद करिए भारतीय जनता पार्टी का बनना और देश के जन जन के बीच लोकप्रिय होना। इसमें आरएसएस का योगदान नहीं भुलाया जा सकता। बीजेपी के कई बड़े बड़े नेता आरएसएस से ही निकले हैं। आरएसएस ना होती तो शायद ये सब संभव नहीं होता। भारतीय जनता पार्टी ने सत्ता के गलियारों में राम मंदिर का जो मुद्दा पहुंचाया है और इसे देश की राजनीति के बनने और बिगड़ने का स्तंभ बना दिया है, उसमें हर दिन और हर क्षण आरएसएस का बहुत बड़ा योगदान था। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को हुआ babri masjid का विध्वंस आरएसएस के योगदान के बिना संभव ही नहीं था। सोलहवीं शताब्दी में मुगल सेनापति मीर बाकी के द्वारा बनाई गई babri masjid धर्म और आस्था का केंद्र नहीं, बल्कि उन क्रूर और आतताई मुगलों की निशानी थी जिनके हाथ ना जाने कितने भारतीयों के खून से रंगे हुए थे, जिन्होंने ना जाने कितनी महिलाओं की इज्जत अपनी अय्याशी के लिए दूषित कर दी थी। राम जन्मभूमि के पास डेढ़ लाख कार सेवकों को इकट्ठा करने का काम आरएसएस ने ही किया। इन कार सेवकों ने विरोधी पार्टियों के आदेश पर चलाई गई गोलियां अपनी छाती पर खाई थी। उन गोलियों ने हमारे उन वीरों की छातियां जरूर छलनी कर दी, लेकिन उनके अंदर बसे भगवान श्री राम को नहीं छू सकी। राम भक्तों के कदम टस से मस नहीं हुए। देश में चाहे कांग्रेस की सरकार रही हो या फिर बीजेपी की, आरएसएस ने राम मंदिर के मुद्दे को हमेशा ज्वलंत रखा और देश की सरकार पर इसके लिए दबाव बनाए रखा। हमने समय-समय पर इसके लिए आंदोलन किए, सड़कों पर उतरकर रैलियां की और ना जाने क्या-क्या किया। सुप्रीम कोर्ट में भी राम मंदिर की लड़ाई में आरएसएस ने अपना योगदान दिया। 9 नवंबर 2019 को जब रामलला के पक्ष में सुप्रीम कोर्ट का फैसला सुनाया गया तो याद होगा आपको, आरएसएस के कार्यकर्ताओं की खुशी का ठिकाना नहीं था। जगह-जगह पर ढोल नगाड़े बजाए गए, मिठाइयां बांटी गई और नागपुर के आरएसएस मुख्यालय में आरती की गई। अंत में मैं सिर्फ दो ही लाइनें कहूंगा दोस्तों। भविष्य में जब जब राम मंदिर के लिए किए गए संघर्ष को याद किया जाएगा तो इस बात को भी याद रखा जाएगा कि देश भर के लाखों आरएसएस स्वयंसेवकों ने इस सपने को सच करने के लिए विरोधियों के खिलाफ खून भी बहाया था और राम जन्मभूमि के लिए पसीना भी। राम मंदिर के बनने में आरएसएस का योगदान सिर्फ कहने की बातें नहीं है, बल्कि पत्थर की वो लकीर है जो अमिट है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर जरूर कीजिए और साथ ही अगर आप हमारे चैनल के नए दर्शक हैं तो प्लीज RSS समर्थक को Subscribe भी कर दीजिए। धन्यवाद।